नमस्कार, जय जय श्री राधे दोस्तों। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सभी सुखी होंगे, संपन्न होंगे, आनंद के साथ होंगे। आज एक नई जानकारी वास्तु दोष के रिगार्डिंग, क्योंकि अक्सर कई बार क्या होता है कि लोग जब भी अपने घर का निर्माण करते हैं तब कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो व्यक्ति नहीं कर पाते और उनका हर्जाना व्यक्तियों को आगे जाके भोगना पड़ता है। हर्जाना क्या होता है? मान लीजिए कोई चीज़ कहीं पे बननी चाहिए तो बन कहीं और जाती है। मान लीजिए जैसे साउथ डायरेक्शन में दरवाज़ा होता है, गेट होता है, ऐसे ही नॉर्थ डायरेक्शन में जो toilet बनती है वह नहीं बननी चाहिए। साउथ में जो gate है उसकी बहुत नेगेटिविटी वहाँ से आती है, जिसके कारण होता क्या है, नॉर्थ में toilet और साउथ में जो gate होता है या साउथ वेस्ट में जो gate होता है, यह बहुत ही भयंकर नेगेटिविटी घर के अंदर क्रिएट कर देते हैं। क्या नेगेटिविटी क्रिएट करते हैं? घर परिवार में तनाव बने रहना, कर्जा हो जाना, या किसी से पैसा लेकर के बाद में उसके साथ ही लड़ाई झगड़ा हो जाना, या किसी को दे करके फिर लड़ाई झगड़ा हो जाना, कर्जे की स्थिति बढ़ जानी, दवाइयों में पैसा नष्ट होना, लड़ाई विवाद झगड़ा, मानसिक तनाव, बेचैनी, ये सब क्योंकि यहाँ पर राहु प्रभावी हो जाता है। नॉर्थ में जब toilet होती है तो वहाँ से क्या होता है कि नॉर्थ से जो हमें धन आना होता है वह सब रुक जाता है। अब कई ऐसे ऐसे कोने होते हैं, अगर मैं एक एक चीज़ की बात करूँगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। यदि आपके घर के अंदर, यदि आपके वास्तु में कोई भी परेशानी है, कोई चीज़ गलत बन रखी है, या किसी वास्तुशास्त्री ने आपको ये कहा है कि ये तोड़ना पड़ेगा, ऐसा करना पड़ेगा या वैसा करना पड़ेगा, तो आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> हर चीज़ के पीछे एक उपाय होता है। यदि आप सही उपाय को कर लेते हैं तो आपके उस वास्तु दोष को जड़ से ख़त्म करना उस उपाय की, उस शक्ति की जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। अब देखिए, जो नौ ग्रह हैं, नौ के नौ ग्रहों में से एक ग्रह ऐसा है चंद्रमा। बाकी के जो आठ ग्रह हैं यह चंद्र को अपनी माता मानते हैं। जैसे देवगुरु बृहस्पति को गुरु का पदवी मिली हुई है, इसी प्रकार से जो चंद्र है इसको माता का दर्जा दिया गया है। जब भी कोई दिशा का स्वामी बिगड़ जाता है या दिशा गलत दिशा में कोई चीज़ बन जाती है तो उसका सिंपल सा एक काम है, जिस दिन भी फुल मून हो, पूर्णिमा का दिन हो, फुल मून हो, पूर्णिमा यानी पूरा चंद्रमा जब गोल हो जाता है, उस दिन आपको यह काम करना है जो मैं बताने जा रहा हूँ।
आपको एक उतनी चांदी की तार लानी है जितनी ज़रूरत पड़ेगी आपको। मान लीजिए आपका नॉर्थ में toilet है तो आप उस जगह को नाप लें किसी फीते से, पूरे गोल एरिया में जैसी भी toilet है, उस पूरे एरिया को कवर करने के लिए गोल सर्कल में उसका साइज के बराबर एक फीते से माप लें, मैयर कर लें उसको। अब उसके बाद उतना ही आपको चांदी लेकर के आ जानी है जो कि तार होती है। अब उस तार को ला करके आपने कच्चे दूध में धो लेना है। दूसरी चीज़ साउथ की बात करते हैं। साउथ डायरेक्शन में जो गेट होता है उसके लिए भी आपको यही काम करना है। उतनी तार आपको आपको किसी ज्वेलर से लेकर के आ जानी है। तार पतली हो मोटी हो उससे कोई मतलब नहीं, ओरिजिनल होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर चंद्रदेव काम करेंगे। <clears throat> मैंने आपको बताया ना, चंद्रमा को सभी ग्रह अपनी माता का दर्जा देते हैं। यदि चंद्रमा को हम वहाँ पे स्थापित कर देते हैं तो ये मान के चलें कि 100% आपके उस वास्तु दोष का अंत हो जाएगा। नियम यही है, जब भी आप यह कार्य करेंगे पूर्णिमा का दिन होना चाहिए। अब कई लोग कहते हैं कर्जा बहुत हो गया, बीमारी बहुत है, घर में पैसा टिकता नहीं है, बिना मतलब के बेवजह ब्लेम हो रहे हैं, तो कारण यही होता है क्योंकि उसी हिसाब से ग्रह भी काम करते हैं, जैसा दोष हो जाता है, और ग्रहों का भी काम होता है, दोष का भी काम होता है। दो एक जैसी चीज़ें मिल जाती हैं तो उसका प्रभाव व्यक्ति के ऊपर पड़ता है, उसके परिवार के ऊपर पड़ता है। पूर्णिमा को आपको जहाँ जहाँ आपको वास्तु दोष लग रहा है, खासकर दो जगह यदि सेट कर लें आप, तो बाकी जगह सेट करने की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती। जो किचन होती है या अपना पूजा रूम होता है, यह हमेशा ईस्ट और साउथ ईस्ट की साइड में जो है किचन होनी चाहिए। अगर ये भी इधर उधर है तो उसके लिए भी आपको चांदी की तार बिल्कुल दरवाजे में वहाँ पे लगानी पड़ेगी। दिन पूर्णिमा का होना चाहिए। नियम समझ लें आपने, हो सकता है यह उपाय सुना भी हो, अगर नहीं सुना तो दिन के हिसाब से चलें। यदि पूर्णिमा नहीं है तो इस उपाय को ना करें, नहीं तो अपना खर्चा भी कर लेंगे, अपना समय भी बर्बाद कर लेंगे। पूर्णिमा के दिन ही चंद्रमा फुल पावर में होते हैं, तो उस दिन आपको चांदी के तार का ऑर्डर पहले कर देना है। उस दिन एक जो कटिंग करने वाला, जो पत्थर की कटिंग करते हैं, उसको बुला लें। वह अपने साथ एक मशीन लेकर के आएगा जिससे पत्थर को कट करते हैं। अब toilet की सारी साइड में जहाँ जहाँ आपने चांदी की तार लगानी है वहाँ पे कटिंग करवा करके चांदी की तार फिट कर करके सफ़ेद रंग का जो सीमेंट होता है मसाला, उसको भरवा करके वैसे बंद करवा दें। किचन में यदि गलत है, आपको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, उसी जगह पे जो किचन का दरवाज़ा है उसी बीचों बीच दहलीज में कटिंग करवानी है, चांदी की तार डाल देनी है। तीसरी चीज़ गेट, गेट का पूरा जो दहलीज होती है बीच में, जहाँ गेट ऐसे खड़ जाता है, बिल्कुल बीचों बीच पूरी एक सिरे से लेकर के दूसरे सिरे तक कटिंग करवा करके चांदी की तार डालें और उसको सीमेंट के साथ भर दें।
एक चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप तार लगाएँगे सबसे पहले कच्चे दूध या गंगा जल से इसको वॉश कर लेना है, धो लेना है। उससे क्या होता है, शुद्धि हो जाती है चंद्र की। चाँद, चंद जो चांदी होती है, चांदी शुद्ध हो जाती है। तो शुद्ध चांदी आपकी जब दहलीज में, नॉर्थ साइड बाथरूम में, toilet में लगेगी, किचन में लग जाएगी, तो ये मान के चलें सारा वास्तु दोष ही सही हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, यदि आपका पूजा स्थान भी गड़बड़ है तो वहाँ भी चांदी की तार जरूर लगाएँ। होता क्या है, पूजा स्थान भी यदि गलत जगह में बना हुआ है, ईस्ट को छोड़ करके किसी और दिशा में बना हुआ है, तो वहाँ पर भी चांदी की तार लगाने से क्या होता है, आपके देवी देवताओं की कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहेगी। जो भी आप पूजा पाठ करते हैं, अब कई लोग कहते हैं हमने बहुत पूजा पाठ करते हैं हमें तब भी फल नहीं मिलता, कारण यही होता है। कुछ कारण यह भी होता है, कुछ कारण हम वो हमारी कुंडली के अंदर ग्रह इस तरह के चलते होते हैं, उनको भी देखना पड़ता है। ज़्यादातर नब्बे परसेंट यही कारण होता है कि गलत दिशा में लोग जो है अपना पूजा स्थान बना लेते हैं। तो अपने पूजा स्थान में बड़ी मूर्तियाँ ना रख करके छोटी मूर्तियाँ जो होती हैं या फ़ोटो वगैरह, फ्रेम वाली फ़ोटो, इस तरह की चीज़ें लगाएं, उससे आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। गलत है तो मैंने आपको बता दिया, चांदी की तार लगाएं पूर्णिमा के दिन, आपको अच्छे रिजल्ट मिलने शुरू हो जाएंगे। जिन बातों को लेकर के आप एक ज्योतिषाचार्य के पास जाते हैं कि हमारा बच्चा पढ़ता नहीं है, घर में ये रहता है वो रहता है, तो वो सभी चीज़ें दूर हो जाएंगी इस छोटे से उपाय को करके। तो करके देखें, लाभ लें और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको फ़र्क पड़ा या नहीं पड़ा। आप यही लिखेंगे कि हमारे परिवार में, मेरी फाइनेंशियल कंडीशन में बहुत फ़र्क पड़ चुका है, बीमारी दूर हो चुकी है। स्वयं लिखेंगे कमेंट में। तब तक के लिए एक कमेंट ज़रूर करें। जय माता दी, राधे राधे, नमो नारायण।